आज दुनिया की मशूर शिक्षा है मुझे नहीं पता कि ये मुंबई में कितनी मशूर है पर पश्चिम में ये चीज़ें बहुत मशूर हो गई है कोई आपसे कहता है इस पल में जीओ कोई आपसे कहता है बस छोड़ दो सब ठीक हो जाएगा यानि कोई और आपके जीवन की देख भाल कर रहा होगा तब ही आप सब छोड़ सकते हैं कोई आपसे कहता है एक बार में बस एक काम करें ऐसे नहीं देखिए ये सभी पिछड़ी होई शिक्षाए हैं यानि इन में से एक दो को देखें आप छोड़ ही क्या सकते हैं मुझे बताए सब कहते हैं बस छोड़ दो भागवान करेंगे खैर जीवन ने अभी तक आपको जग जोड़ा नहीं है तभी आप ऐसी भाशा बोल रहे हैं आप सपनों की दुनिया में जी रहे हैं जब जीवन वाकई जटका दे तब आपको पता चलेगा कि आपको छोड़ नहीं सकते आपको मैनेज करना होगा आज आप अपना बिजनिस छोड़ दें देखें क्या होता है या कुछ नौटंकी करके देखें आज गाड़ी चलाते समय बस छोड़ दे लगता है कई लोग छोड़ चुके हैं बस छोड़ कर देखिए या तो आप मरेंगे या कोई और अब ये लोगप्रिय शिक्षाएं जो दुरभाग्य से लोगप्रिय हो गई हैं इन्होंने मानवता को बड़े पैमाने पर बिगाड़ा है मुझे हाल ही में अमरीका में एक सम्हों मिला वे कटर इसी पल में जियो वाले लोग थे मैं आप से पूछ रहा हूँ क्या आप कहीं और हो सकते हैं मुझे कहीं और रहकर दिखाईए प्लीज क्या आप में से कोई इस पल के लावा कहीं और हो सकता है मैं पूछ रहा हूँ आप हो सकते हैं? क्या आप अभी यहां के अलावा कहीं और हो सकते हैं? नहीं फिर आपको ऐसी शिक्षा क्यों चाहिए? वे आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बीते हुए या आने वाले कल के बारे में मत सोचिए ऐसा होगा अगर हम आपका अधा दिमाग निकालने अगर मैं आपका अधा दिमाग निकाल दूँ तो आप बीते हुए या आने वाले कल के बारे में सोच पाएंगे बस इस पल में जीओ यह हो रहा है क्योंकि लोगों को एक जगह चैन से बैठना भी नहीं आता ठीक है तो लोग ऐसे उपाए खोज रहे हैं शंकरन पिल्लाई ने अमेरिका में एक फामेसी खोली और एक दिन उसे कोई काम था कोई छोटा काम जो उसे करना था तो उसने अपने किशोर बेटे से कहा प्लीज एक घंटे के लिए दुकान की देख भाल करो मैं आता हूँ लड़के ने कहा कोई बात नहीं डाट तो वो बाहर गया एक घंटे बाद वो वापिस आया जब वो वापिस आया तो दुकान के सामने एक आदमी था जो खंबे को गले लगा कर खड़ा था उसकी आखों की पुतलियां ऊपर चड़ रही थी और वो बिल्कुल पागल लग रहा था शंकरन ने उसे देखा कि वो आदमी दुकान में जाना चाहता है या दुकान से आ रहा है कुछ पता नहीं तो उसने उसे देखा और अंदर जाकर अपने बेटे से पूछा वो आदमी कौन है जो इस तरह खंबे को गले लगा रहा है क्या वो हमारा कस्टमर है लड़के ने कहा हाँ डैड वो हमारा कस्टमर है तुमने उसे क्या दिया ओ उसे काली खासी ती तो मैंने उसे जुलाब की दवाई दी और उसे यहीं पर गोलिया खिला दी सारी गोलिया उसने कहा क्या काली खासी के लिए तुमने उसे जुलाब की दवाई दी क्यों अरे डैड उसे देखिये क्या अब उसमें खासने की हिम्मत है तो कई तरह के समाधान है पर क्या ये वाकई समाधान है सवाल यही है तो अब क्योंकि आप एक जगह पर शांती से नहीं बैठ सकते तो कोई कहेगा इस पल में रहो अतीत के या भविश्य के बारे में मत सोचो मुझे बताएं कि आप खुद को इंसान कह सकते हैं अगर आप ना अतीत को याद रखते हैं और ना ही भविश्य की कलपना करते हैं कि आप एक पूर्ण जीवन हो सकते हैं मैं पूछ रहा हूँ आप evolution के स्थर में पीछे जाना चाहते हैं क्योंकि आप अपनी बुद्धी को संभालना नहीं जानते यही मनुष्य की सबसे बड़ी समस्या है उनकी बस यही समस्या है आप इसे हजारों नाम दे सकते हैं पर इक लौती समस्या यह है कि आप अपनी बुद्धी संभालना नहीं जानते हैं ना आप देखेंगे, अगर हम आपका आधा दिमाग निकाल दें, तो आप शान्त हो जाएंगे, हाँ या ना, पर मैं पूछ रहा हूँ, क्या ये कोई समाधान है, क्या ये कोई उपाय है, कि आपका आधा दिमाग निकाल दिया जाए, यानि मुड़कर अतीत में देखने, और समति अधाते कर रहे हैं, शांत होना, या मन की शांती ही आपके जीवन का परम लख्ष है, यहा तक कि ये नाम की अध्यातमिक, शिक्षक और लीडर्स भी कह रहे हैं, मन की शांती ही परम लख्ष है, आप अपना दिमाग लगाईए और बताइए, क्या आप आज रात खाने खाने का मज़ा ले सकते हैं, अगर आप शांत नहीं है, अगर खुश नहीं, तो कम से कम आपको शांत तो होना चाहिए, खाने का मज़ा लेने के लिए, है ना, क्या आप घर ड्राइफ करने का मज़ा ले सकते हैं, अगर आप शांत नहीं है, क्या आप अपने आसपास के लोग रहा हूं क्या ये जीवन की बुन्यादी जरूरत है या ये जीवन का परम लक्ष है ये सबसे बुन्यादी जरूरत है पर अब लोग शांती को स्वर्ग भेज रहे हैं कह रहे हैं शांती जीवन का परम लक्ष है ऐसे लोगों को कबर में ही शांती मिलेगी जो चीज आपको नहीं मिलती वो एक स्वर्ग की चीज बन जाती है आज आप शांती कहें तो लोग कहते हैं दिव्य शांती आप प्रेम कहें तो लोग कहते हैं दिव्य प्रेम आप अनंद कहें तो लोग कहते हैं दिव्य आनंद मनुश्य इस सब के काबिल है है ना शान्त रहना, खुश रहना प्रेम्मय होना, अनन्दित होना ये सभी इंसानी गुण है हाई या ना अगर आप चाहें, तो आप शान्त हो सकते हैं आप प्रेम पूर्ण और अनन्दित हो सकते हैं पर इन सभी चीज़ों को स्वर्ग में एक्सपोर्ट किया जा चुका है तो इन सभी शिक्षाओं के कारण ये सरल पहलू जटिल हो गए है मैं कह रहा हूँ शिक्षा चाहे कहीं से भी आए चाहे वो मेरी शिक्षा हो या किसी और की उसे एक तरफ रख दीजिए बस अपनी बुद्धी लगाए आप मेरी बुद्धी नहीं लगा सकते ठीक है आप शायद मेरे ज्यान का इस्तेमाल कर सकते हैं पर आप मेरी नहीं सिर्फ अपनी बुद्धी लगा सकते हैं तो अपनी बुद्धी के साथ प्रयोग करें अगर ये मददगार हो तो करते रहिए अगर मददगार ना हो तो इसे कल सुभे छोड़ने इसे एक और दिन जारी रखने की जरूरत नहीं है पर पहले ये तै कीजिए आप सांत्वना खोज रहे हैं या समधान खोज रहे हैं अगर आप सांत्वना खोज रहे हैं तो किसी भी चीज में विश्वास करें ये काम करेगा, समझे? मान लीजिए कि जीवन का स्त्रोथ इस बल्ब में है और हर दिन ऐसा कीजिए ये काम करेगा आप जो कर रहे हैं, वो बस एक सस्ता मनोरोग इलाज है हाँ, आप बाहर से मदद लेकर, अपनी मांच से खलचल को मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं ये ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये गलत है अगर आपको जरूरत है, तो आप ऐसा कर सकते हैं पर अगर ये आपकी जरूरत नहीं है, अगर आप जीवन का परम समाधान चाहते हैं तो आपको किसी और चीज की जरूरत है, जो ऐसी लोगप्रिय शिक्षाओं से नहीं मिलेगा आपको जीवन के एक आयाम से दूसरे आयाम में ले जाने के लिए एक शक्तिशाली बल की जरूरत है तो जब ऐसी जरूरत महसूस हो, जब ऐसी तड़प हो, तब ही आपको अध्यात्म की तलाश करनी चाहिए और ना, बस, बस कुछ कर लीजिए, पहाड पर चड़ जाएए, ये काम करेगा मैं बता रहा हूँ आपका आत्मविश्वास बढ़ जाएगा, हाँ, पहाड पर चड़ें, समुद्र में तैरें, ये सब चीज़ें आपके आत्मविश्वास को मस्बूत बनाएंगी या किसी चीज़ में विश्वास करें, पर आप हासिल क्या करना चाहते हैं, आपकी जरूरत क्या है, ये आपको ही देखना होगा क्या आपको परम तत्व जानना है, या आप सिर्फ अपने मानसिक नाटक को मैनेज करने की कोशिश में हैं सबसे पहले आपको ये फर्क करना होगा, पर आपके मानसिक नाटक को सिर्फ अंदर से ही मैनेज किया जा सकता है शायद आप मानते हों कि आप भार से मदद ले रहे हैं पर वाकई आप सिर्फ भीतर से ही मैनेज कर सकते हैं क्योंकि ये वो भूत है जिसे आप बनाते हैं आप इसे भार से नहीं मार सकते तो सभी शिक्षाएं छोड़ दें आप ठीक हो जाएंगे कर दो सकते हैं